नमस्कार, मराथी प्रतिवा चानल मदे तुम्चा सर्वान सा पुन्हा एकदा स्वागत आहे आच्छा वीडियो मदे में तुम्हाला दाखोना राहे घरगुती कोष्टी वापरूनस तुम्ही स्किन वर कीमा तुम्चा फेस वर ग्लो कसानू शकता सो जर तुम्हाला ग्लोइंग स्किन हभी आहे तर आच्छा वीडियो मदे में तुम्हाला तीन डियाइवाइस दाखोना राहे जे तुम्ही घरीज बोसन करूश रखता स्किन मर ग्लो अन्या साथी आणि दोन एक्स्ट्रा एडिशनल टिप्स में अच्छा मोदे देना राहे जाचा ने तुम्हाला पर्मनन्टली देखिल रिजर्ट में जर तुम्ही अच्छा मोदे सातत थे ठेवला गंटिनूटी ठेवला तुम्हाला 100% बगायला में तेल यानि वीडियो आवडला तर लाइक करा, शेर करा, सब्सक्रेब नसेल के ले तर करा, इंस्टाग्राम ला देखिल मला फॉलो करा, सुरू करू या ताबन आपले वीडियो ला तर हपले ला आज काय कला लागना रहे, सगध पहले नदा ही वाइटमिन E कैपसूल में घितले ला आए, तैचनानता रोज वाटर की में टोनर घेचाँ है, मत घितले ला आए, ऐलोवरा जेल अपले ला ला रहे, तांदर जपीठ लिठह में घितले ला आए, रोगन बदम में साधरान एक चम्चा रोज वोटर घित लेला है ताचा मदे एक चम्चा अलोवरा जल अपलला टाकाई चाहे आने ताचान अंतर आपलला एक वाइटमिन E Capsule अचे मदे टाकाई चाहे इवियोन 400 गया कि मा बाजाराज जिपन वाइटमिन E Capsule तुम्हाला मेहते ती गया मिंक्स करून जहां आने भरवना मिंक्स करा मज़ सिए एक जलवेस कंजीस्टनसी होई ती जहली तिम यहा दुम्हा दुम्हे जल दी-ऐ-डि이ा इस शिन भूल मेता दाखिक विडियो लायट, फेस पैक ब्रश तुमौह लाह सामयों है, यह तुमौह प्रूस थेलمكن Prof. लौनि और आला, साधरत Ouaisरा फेस पैक ब्रश थेला SLID यह परूर्न ना थेलों गहता है गोड़ा 2019 डेफिनेटली करून बगानी मला सांगा तुमना नकिस यजा रिजल्ट मेल, तुम्ही स्किन माजी बगुष रकता है, तुम्ही बगुष रकता है, माजी स्किन हाइडरेट दिसाता है, मौश्यराइट जलेले आहे, और अथुन गलो अला सरक वाटता है, आदा दूसरे डिया कि ऐप्लारी बगले दकाँ है, तुम्ही बगलेठी ऑत्लाजानी, और पिता डेट, याच मम तान डियाहएट और наверで येजोजिद पईता है, मौठा द्लास येजों तुम्ही बगलें, दम्ही बंगलो काँ याच है, व्याच केप्सुल, दुम्ही बगला हाने यह भाने, बेसिकली ही एक स्क्रब आहे तांदा अचा पिठाए वजी ज़र कही ओप्शन देचासल तरी थे मी चंदन पाउडर चा ओप्शन तुम्हाला देईल भी माईटा चान प्रीष ने लाउन गेता है तर पूर्न चेहरेला गया कहिए अगला छान लाउन गया तर पूर्न चेहरेला चान लाउन गया, जुम्चा अंडराइसल पन विसणो न काती थे देखी लिया प्रशने खूप चान पत्थे ने, वाफेज पैक्क कि माई तर भी आता 10 मिंटे ठेवला नंतर हाँ अबला जो स्क्रब आए तो सुखुन गे लेला है याला चान मसाज करून पानी लौण मसाज कराईचा है तो पानी लौण मी चान पदे तीने पूर्न चेहरे वार मसाज करता है तो पानी लौण मसाज करता है तो पानी लौण मसाज करता है तो पानी लौण मसाज करता है तो बाला चान पानी लौण मसाज करता है आता हे लावाय चा पुरिभी काई जी गहेची मैंजे एक टावल तुम्हाला खाली गहेचा आए अनि तैचा नंतर हे ओपन करून चेहरे वर पुर्णा मसाज कराई चाहे तर या चामादे ऑलमंड ऑउल आ हे आनि अफ़कोर्स वाइटमेन जी आ चान रिजल तुम्हाला मैयल बिलीव में तुम्ही हाँ नख्के करून बगहा ही तुम्हाला छाह्यग कोरून बगही तर डेफिनेटली हाँ डियावे ट्राय कुरून बगा घरी तो मादा थोड़ा बर्फा कमी जहला होता परन मी पूर्ना चहरा ला चान पद्धतीने लाउन गेतले ला है आता हाँ जो आइसक्यूब आहे नॉर्मल तुम्ही वाटी जहली ताचा मादे चान पानी आलमंड ओईल आणि वाटीमिन ईटाकून तयार केला मिक्स करून तयासा बर्फा तयार केला तो असा सकिन लाला तरीत सालेल मैंजे असा टूल असा वच असा कही मैंडेटरी नाहीं आता ही बर्फाची मासाज चेहरा जहलेली आहे आनि तुम्ही इंस्टेंट बगू शकता है मैं चेहरा वाइप देखिल केलेला नाहीं जर तुम्हाला इंस्टेंट ग्लो हावासल तर हीजी तर हेजे अक्चुली तीनी डियाएवाई है तीनी खुप छाना है तर लेता था आइस वाला अमेजिंग आहे नक्की ट्राइ कुरून बगा आधा मैं एडिशनल टिप्स देना होते तैचमा अपलाई अपलावाप रायचाहे सीरं तुम्हा रेगुलर स्किन रूटीन म्दे यड़ कराइ चाहे तर अच्छा पत्यती चो ऑईल देखिल तुम्ही वापर हो शकता तुम्हा रेगुलर स्किन रूटीन मेदे, डेली स्किन रूटीन मेदे तर इते हैं मल्टी पेप्टाइड वाला सीरम में घितले लाहे और माजा पूर्ण चेहरे आला लाऊन गेता है नकिस सीरम तुम्हा स्किन केर मेदे इंक्लूड कराऊ कारण की तैची खरत खुड घरजा है वाईटामीन C साकाँ रातरी चरव यहाईलर नकवे यह इंक्लूड रेटिनोल इंक्लूड करा खुब बेनिफेट्स में एता ती आचानी तुम्चा स्कीन ला खुब छान समग किये ते चहरा गलो करायला लागतो आणी तेचा नंतर सगयत महदवासा मौश्यराइजर विसरो नका कुन तुम्चा आउडी चे रेगूलर मौश्यराइजर वापरता ते वापरा पुर्णा चेहलेला गयला में चान लाउन घित लेला है ते कधी स्कीप करो नका तेचा ने देखिल तुम्चा स्कीन वर चमक यहला खुब मददत होते आणि खुब सुन्दर अश्यर तुम्ची स्कीन ग्लो करता है तेचा नंतर आता लास्ट मज़ेजे टिप पाहे ती मंज़े आपलाला प्रोटीन शेक बनवाई साहे जचा मदे भर पूर न्यूट्रियन्स असनारा साहे सो बतस तुम्हाला कायम सा याजा रिजल्ट में रेगुलर ले तुम्चा डायट मदे इंकलूट के रहतर सगय तादे अपलाला इते गहसा है तर आपन अपला प्रोटीन शेक बनवाई साहे एक चमचा तूप येस तूपाने तुम्चा स्कीन मर ग्लोग येतो पन ते तुम्हाला नियमित पने घ्यावा लागेल सो या मिलक्षेक में एक चमचा तूप टाक लेला है आणि शेवटी येचा में एक चमचा मध टाक लेला है अधा तुम्ही बगितला जापन मी गोश्टी घ्यावा लेला है तूप पौवर पैक आहेत इतका चान हेल्थ साथे आहेत तर याचा देन देन आईशा में तो माला खूब फाइदा होईल याचा चान मिलक्षेक में बनवला आणि इतका टेस्टी बनतो बिलीव में खूब